हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे ही होंगे। तो मेरी सुबह की शुरुआत हो गई है, मैंने नहा लिया है। खाना तो वैसे मैंने पहले ही बना के रख लिया था और उसके बाद नहा लिया है और अभी घर का काम रह गया है, कुछ डस्टिंग और जो भी एक्स्ट्रा काम है वो रह गया। नहाने के बाद पूजा कर ली है और कल janmashtami भी है तो उसकी क्लिप भी मैं इसी में डाल दूँगी, क्योंकि janmashtami के दिन थोड़ा सा ज़्यादा बिज़ी हो जाते हैं तो मैं ज़्यादा मतलब वीडियो नहीं बना पाती, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम होता नहीं है, तो इसलिए मैं ज़्यादा वीडियो नहीं बना पाती। थोड़ी सी जो क्लिप बनाऊंगी वो मैं इसमें डाल दूँगी। तो बस अब हमारी पूजा भी हो गई है, अब हम दूसरे काम कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं मशीन में कपड़े डाल देती हूँ। अब कपड़े धुलते रहेंगे जब तक जो दूसरे काम है वो कर लेंगे। तो ये मेरे कल के कपड़े पड़े हुए थे, क्योंकि बारिश का मौसम है ना, तो एक दिन में कपड़े सूखते ही नहीं हैं, दो दो दिन तक, कभी कभी तो दो दो दिन तक पड़े रहते हैं। तो कल जो धोए थे वो आज मैं उठा रही हूँ, आज तो सूख गए हैं। और कभी-कभी ये होता है कि उठाने के बाद गीले होते हैं तो अंदर फिर डालना होता है, डा-, अंदर डाल देती हूँ। जैसे डाइनिंग पे ये पड़े हुए हैं, ये परसों के पड़े हुए हैं, तो ये मैंने परसों धोए थे तो कल उठा के डाइनिंग पे डाल दिए थे। वो कल धोए हैं वो आज उठा लिया है, कल वाले तो सूख गए हैं, तो इनको भी मैं उठा लेती हूँ। अब इनको फोल्ड कर देंगे और साथ साथ जो प्रेस के कपड़े हैं वो भी मैं इकट्ठा एक, अ, कपड़े में बांध दूँगी इनको। तो बाकी सारा काम हो ही गया है। सुबह मेरा खाना उठते ही बन जाता है। उठ, उठने के बाद चाय पी, उसके बाद फिर मैं खाना बनाने लगती हूँ, क्योंकि मेरे बेटी है वो लंच ले जाती है, हस्बैंड भी लंच ले जाते हैं, तो सुबह जल्दी चले जाते हैं, तो उनके लिए फिर सुबह ही मेरा मतलब लंच बन जाता है। उसके बाद मेड आती है तो मेड भी अपना काम कर गई है और झाड़ू पोछा और बर्तन वो भी कर गई है। अब ये वाला काम बचा हुआ है तो ये मेरा रह गया है, तो अब ये मैं फटाफट कर लेती हूँ बस। फिर उसके बाद फ्री। फिर कुछ मुझे आज वो बनाना है, peanut butter बनाना है, तो उसकी रेसिपी मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये कपड़े भी बांध के रख देती हूँ और जब प्रेस वाले जो भैया हैं वो आएंगे तो उनको दे दूँगी। तो बंधे रखे रहते हैं तो किसी से भी बोल दो, बच्चों से या किसी से भी बोल दो कि वो कपड़े रखे हैं, अगर वो बेल बजा रहे हैं तो कपड़े रखे हैं आप दे दो, अगर मैं किचन में कुछ काम कर रही हूँ तो। तो बस अब थोड़ा सा डस्टिंग कर लेते हैं, जो सामान फैला हुआ है वो समेट लेते हैं। उसके बाद मेरा काम ख़त्म हो गया है।
तो आज मुझे peanut butter बनाना है। मेरी बेटी को बहुत पसंद है peanut butter और वो ब्रेकफास्ट में ज़्यादातर पोहा खाएगी या फिर peanut butter और ब्रेड खाएगी। तो जैसे दो स्लाइस ब्रेड की ले ली और उसको peanut butter बना लगा दिया। तो हमेशा हम मार्केट से ही लेके आते हैं, लेकिन कभी-कभी मैं घर में बना लेती हूँ। घर का भी बहुत टेस्टी होता है, आप ज़रूर ट्राई करना। मैं अभी इसकी रेसिपी भी दिखाऊंगी कि किस तरीके से मैंने बनाया है। और ये मैं चॉकलेट वाला बनाऊंगी, तो चॉकलेट वाला स्पेशली बच्चों को बहुत पसंद आता है, तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करना। तो पहले तो हम पीनट को रोस्ट कर लेंगे, जैसे मैंने कर लिया है। थोड़ा सा और रोस्ट करना, स्लो फ्लेम पर रोस्ट करना, ज़्यादा जैसे तेज़ फ्लेम पर रोस्ट नहीं करना, नहीं तो हमारे पीनट थोड़े से जल जाएंगे।
इसलिए आपको स्लो फ्लेम पर रोस्ट करना है इसको।
धीमी आंच पे। रोस्ट होने के बाद हमें इसके छिलके निकालना है और छिलके निकालने के बाद हमें इसको पीसना है। तो ये प्रोसेस मैं आपको थोड़ा थोड़ा दिखाते जाऊँगी कि किस तरह से किया मैंने।
पीनट अच्छे से रोस्ट हो गए हैं और बस हाथ से आप चेक कर लें कि इनके छिलके अच्छे से निकलने लगे हैं कि नहीं। थोड़ा सा टाइम लगता है इनको रोस्ट करने में क्योंकि इनको स्लो फ्लेम पर रोस्ट करना पड़ता है तो थोड़ा टाइम तो लगता ही है। अब मेरा लंच का टाइम हो गया तो पहले मैं सोची इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं पीनट को और जब तक मैं खाना खा लेती हूँ। तो मैंने अपना प्लेट लगा लिया है, मेरा खाना बना ही रखा हुआ था, बस प्लेट लगा के खानी है। उसके बाद फिर मैं इसका आगे का प्रोसेस शुरू करती हूँ।
फ्रेंड्स आप भी आ जाइए खाने के लिए। आज मैंने रायता भी बनाया है और ये दाल है, दाल भी बनाई है और भिंडी की सब्जी और रोटियाँ। तो कभी कभी मैं दाल नहीं बनाती, आज भिंडी थी, भिंडी तो आपको पता ही है कि थोड़ी कम ही हो जाती है, तो इसलिए मैंने इसमें दाल बनाई है।
जब भी मैं खाना खाती हूँ ना तो तसल्ली से ही खाना खाती हूँ, ऐसे नहीं है कि जल्दबाजी में खा लिया। ये मेरे पास मैं ऐसे टाइम निकाल के खाती हूँ कि उसके आगे पीछे काम कर लेती हूँ, या आ, मतलब ये काम के चक्कर में जल्दबाजी में खाना कभी नहीं खाती। और जल्दबाजी में खाना खाना भी नहीं चाहिए, हमेशा शांति से ही खाना खाना चाहिए। पीनट के छिलके आप हाथ से मसल लें और बड़े आराम से निकल जाएंगे। और इसके जो छिलके निकालना है तो आप किसी भी चीज़ की हेल्प से निकाल लें। मैं सोच रही थी इससे निकल जाएंगे, ये वाली जो पूड़ियाँ सेकने वाली जो छन्नी है, पर इससे बिल्कुल भी नहीं निकल रहे हैं क्योंकि इससे मूंगफली जो पीनट है वो भी गिर रहे हैं। तो मैं कुछ इस तरीके से निकालूंगी एक प्लेट में करके, इस तरीके से पेपर भी बिछा लिया है जिससे जो इसके छिलके हैं वो पेपर पे ही आए, नहीं तो बहुत सारे ये फैल जाते हैं। तो इससे बड़े आसानी से निकल जाते हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और झटपट भी निकल जाते हैं और अच्छे से भी निकल जाते हैं। तो छिलके निकालने के बाद हम मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें सारे जो पीनट हैं वो डाल देंगे। तो अभी हमें इसमें कुछ नहीं डालना, बस पीनट अकेले ही डालना है और अच्छे से इसको ग्राइंड कर लेना है। तो पहले तो जो ग्राइंड करोगे ना तो इसका पाउडर बन जाएगा, लेकिन इसको धीरे धीरे ग्राइंड करते जाओगे तो इसका एक पेस्ट बन, बनने लगेगा धीरे धीरे, क्योंकि जो पीनट है वो ऑयल छोड़ने लगेगी। तो इसलिए आप थोड़ा थोड़ा सा मतलब बंद चालू करके आप इसको ग्राइंड करते रहें। शुरू में तो आप ऐसे ग्राइंड करोगे, ये देखिए पाउडर बन गया ना, और इसको हम बार बार पीसते रहेंगे तो एक पेस्ट तैयार हो जाएगा। इसको मैंने बोला है कि हमें बाद में ना इसको थोड़ा सा बार बार बंद चालू करके ही पीसना है, क्योंकि अगर आप एक ही बार ऐसे पीसते रहोगे ना तो जो हमारी मिक्सी है वो गर्म भी हो जाती है और कभी-कभी बंद भी हो जाती है। तो इसलिए थोड़ा सा ऑन करें फिर उसके बाद ऑफ़ कर दें। तो बस हमारा पीनट का जो पेस्ट है वो बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। अब हम इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। बिल्कुल मार्केट जैसे पेस्ट, बिल्कुल फाइन पेस्ट तो नहीं बन पाता, लेकिन फिर भी अच्छा सा पेस्ट एक बन के तैयार हो जाता है। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे और इसमें डालेंगे हनी।
तो ऑयल आप जैसे सरसों का ऑयल है या फिर दूसरा पीनट ऑयल आप इसमें डालते सकते हैं, लेकिन कोई भी दूसरे फ्लेवर का ऑयल ना डालें क्योंकि इसमें फ्ले उसी फ्लेवर का टेस्ट आने लगेगा तो आपका जो पीनट है वो ख़राब भी हो जाएगा टेस्ट से। इसमें हम एक पिंच ही नमक डालेंगे, हमें ज़्यादा नमक नहीं डालना, बस वन पिंच डालना है। और थोड़ा सा हम इसको मिक्सी में पीस देंगे जिससे कि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। बस हमें इतना ही करना है क्योंकि हमारा जो पेस्ट है पीनट का वो तो बन के तैयार हो गया है। बस हम ये देखिए कितना अच्छे से बन गया ना। जो मार्केट से आता है वो थोड़ा सा लिक्विड ही होता है, इसमें थोड़ा सा आप ज़्यादा ऑयल भी डाल सकते हैं। अब हमने एक कांच के बाउल लिया है और इसमें हम वो जो डार्क चॉकलेट है वो डाल देंगे। तो उसके पीसेस आप देख लें, आपकी जो पीनट की क्वांटिटी के हिसाब से देख लें। तो मेरी जो पीनट था उसके हिसाब से मैंने इसके दो पीस लिए हैं। तो आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, चॉकलेट तो आप अपने हिसाब से डाल दें और क्या। और चॉकलेट को हम मेल्ट कर लेंगे। तो मैं इसको माइक्रोवेव में मेल्ट कर लूँगी और आप चाहें तो जैसे गर्म पानी का बर्तन लेके और इसको आप रख दें गर्म पानी के ऊपर बाउल को, तो वो थोड़ी देर में मेल्ट हो जाएगी। तो आपको जिस तरीके से मेल्ट करना आप कर सकते हैं। तो मेल्ट करने से पहले हमें छोटे-छोटे टुकड़े करना पड़ेगा जिससे कि हमारी चॉकलेट है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। ये देखिए मेल्ट हो गई है। मैंने बस थोड़ा सा तीस से चालीस सेकंड ही माइक्रोवेव में रखा है और ये देखिए कितने अच्छे से मेल्ट हो गई ना। अब हम इसमें जो हमने पीनट का पेस्ट तैयार किया था वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारा peanut butter बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इसको हम किसी बर्तन में भर के रख देंगे। तो ये मेरे पास कांच की जो जार था वो है, इसमें हम डाल के रख देंगे। तो अगर आपको पंद्रह दिन तक या पंद्रह से बीस दिन तक यूज़ करना है तो आप बाहर ही रखे रहने दें। अगर आपका ज़्यादा दिन तक यूज़ हो रहा है तो आप इसको फ्रिज में रख दें। तो जो घर में बनाते हैं वो इतना स्मूथ नहीं बनता जैसे मार्केट का आता है, लेकिन खाने में टेस्ट जो मार्केट का होता है ना उससे भी ज़्यादा अच्छा घर वाला होता है।
हमारा peanut butter बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। इसको मैं टेस्ट भी करती हूँ। ये बहुत टेस्ट बहुत टेस्टी है, एकदम मार्केट जैसे जैसे मार्केट में आता है ना, बिल्कुल वैसे ही टेस्टी है, लेकिन उतना स्मूथ नहीं बन पाया जितना मार्केट में मिलता है। स्मूथ एकदम थोड़ा सा, और थोड़ा सा ये ज़्यादा गाढ़ा भी है तो उतना स्मूथ नहीं बन पाया, लेकिन बहुत अच्छा है। गर्मी बहुत है, बहुत गर्मी है, इतना पसीना आ गया है, और जैसे बारिश का मौसम है ना तो इसलिए ह्यूमिडिटी बहुत है। तो चलो थोड़ा सा पंखे की हवा में मैं रेस्ट करती हूँ और चाय भी पीती हूँ, जिससे मेरी थकान भी ठीक हो जाए। उसके बाद शाम की तैयारी करूँगी और वॉक करने जाऊँगी।
तो मैं अभी पैकेट खोल के दिखाती हूँ कि मैंने क्या क्या मंगाया है। डेली यूज़ का सामान है, ज़्यादा कुछ ऐसे नहीं मंगाया है। मैंने गुलाब जल मंगाया है और एक लाइनर मंगाया है। लाइनर मेरा ख़त्म होने वाला था तो फिर मैंने पहले ही ऑर्डर कर दिया है और इसके बाद ये सनस्क्रीन है। तो ये तीनों चीज़ ही मंगाए जो डेली यूज़ करते हैं। आज janmashtami है और हम लोग 11 बजे मंदिर जा रहे हैं, रात को 11 बजे। तो आप सभी को janmashtami की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। मंदिर पहुंच के स्लीपर बाहर रखनी है तो हमने बाहर रख दी है और टोकन भी ले लिया है। और ये लाइन लगी है, लाइन पर वैसे नहीं लगी पर चलते जा रही है। तो देखते हैं अंदर भी इतना मतलब जब ज़्यादा भीड़ होती है ना तो अंदर भी लोगों को रुकने नहीं देते और फटाफट निकालते रहते हैं, तो ज़्यादा अच्छे से दर्शन भी नहीं करने देते। तो मंदिर के अंदर हम लोग पहुंच गए हैं और ये देखिए कितने अच्छे से डेकोरेट किया है ना मंदिर। अंदर आके बहुत अच्छा लग रहा है और वैसे भी मंदिर में आके तो एकदम सुकून मिलता है, पॉजिटिविटी आती है। तो जब भी मंदिर आते हैं तो एकदम आ, मतलब मैंने पहले ही बोल दिया कि सुकून भरा होता है एकदम। मंदिर में ना छोटी छोटी झांकियाँ भी लगी हैं तो ये देखने में बहुत सुंदर लग रही हैं और लाइटिंग भी बहुत अच्छी है। कैमरे में इतनी अच्छी नहीं आ पा रही लेकिन बहुत अच्छी लाइटिंग है। और रात को तो ये इतना अच्छा लग रहा है नज़ारा ना, बहुत प्यारा लग रहा है। ये देखिए अब हम मंदिर के अंदर पहुंच गए हैं और मंदिर में सारे भगवान इतने सुंदर दिख रहे हैं क्योंकि उन सुंदर इतने कलरफुल उनकी पोशाक पहनाई है और लाइटिंग भी बहुत अच्छी है। तो ये कान्हा जी हैं, कान्हा जी को तो झूला झुला देंगे और यहाँ बहुत लंबी लाइन लगी हुई है तो इसलिए जो पंडित जी हैं ना वो रुकने नहीं दे रहे हैं, जल्दी जल्दी हटा रहे हैं कि जाओ जाओ जाओ। तो इसलिए मैं रिकॉर्डिंग भी ज़्यादा नहीं कर पाई। और मंदिर के बाहर आप देख ही सकते हैं कि बैठने के लिए बनाया हुआ है, जो बाहर से दूर दूर से लोग आते हैं ना तो वो वहाँ बैठते हैं, थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, फिर अपने घर जाते हैं। बस अब हम घर के लिए निकल गए हैं। रास्ते में हमें बहुत सारे स्ट्रीट डॉग मिले। हमारी सोसाइटी में बहुत सारे स्ट्रीट डॉग हैं क्योंकि लोग क्या करते हैं कि उनको खाना देते हैं, तो खाना देना अच्छा भी होता है, रात को उनको खिलाना अच्छा होता है, तो इसलिए लोग कुछ ना कुछ उनको खिलाते रहते हैं।
अब हम घर पहुँच गए हैं।
तो फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। कल से न्यू वीडियो आने वाली है, जो हमारे यहाँ एक शादी है तो उससे उसकी वीडियो मैं आपको दिखाऊंगी, थोड़ी सी क्लिप या जो भी है कि कैसे तैयार होके गई, क्या मैंने डेली डेली क्या पहना है, चार पांच फंक्शन है तो उसके बारे में डेली आपको ब्लॉग देखने को मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते अगली वीडियो में। तो अगली वीडियो आप ज़रूर देखना ना भूलें। Friends bye bye.